नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 10 जुलाई बुधवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में गुरुवार से शुरू होने वाले दो दिवसीय दसवें ब्रिक्स संसदीय मंच में भारतीय संसदीय शिष्टमंडल का नेतृत्व करेंगे। इस शिष्टमंडल में राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश, राज्यसभा सदस्य शंभू शरण पटेल, लोकसभा के महासचिव उत्पल कुमार सिंह और राज्यसभा के महासचिव पीसी मोदी शामिल हैं। लोकसभा सचिवालय में संयुक्त सचिव अंजनी कुमार शिष्टमंडल के सचिव हैं। दसवें ब्रिक्स संसदीय मंच का मुख्य विषय समान वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को मजबूत करने में संसदों की भूमिका है। इस दौरान होने वाली बैठकों में ब्रिक्स देशों और आमंत्रित देशों अर्थात Azerbaijan, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyz गणराज्य, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के अध्यक्ष, संसद सदस्य और अंतर संसदीय संघ के अध्यक्ष सुश्री तुलिया एक्सन भाग लेंगी। नौकरानी ने खाने में नशीला पदार्थ मिलाकर मिनरल्स बिजनेसमैन के घर में लूट की है। परिवार के सदस्यों के बेहोश हो जाने के बाद देर रात उसने अपने चार साथियों को बुलाया। घर की अलमारियां खंगाली और रुपये ज्वेलरी लेकर फरार हो गए। सुबह पड़ोसी ने युवती के हाथ पैर बंधे देखा तो दौड़कर बचाने पहुंचा। पति पत्नी और बेटे बेटी को अस्पताल ले गए, जहां उनका इलाज जारी है। घटना उदयपुर के सुखेर थाना इलाके के न्यू मॉडर्न कॉम्प्लेक्स की मंगलवार सुबह साढ़े चार बजे की है। पुलिस को आशंका है कि युवती के साथी नेपाल के हो सकते हैं। ऐसे में नेपाल पुलिस से भी मदद मांगी गई है। एसपी योगेश गोयल ने बताया, लूट की घटना न्यू मॉडर्न कॉम्प्लेक्स में संजय गांधी के घर हुई है। राजस्थान के कृषि शिक्षा में अध्ययनरत छात्रों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसको लेकर कृषि विभाग ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। संयुक्त निदेशक कृषि विभाग रामनिवास पालीवाल ने बताया कि ग्यारहवीं व बारहवीं कक्षा में कृषि में अध्ययनरत छात्राओं को पचास हजार रुपये प्रतिवर्ष, यूजी में अध्ययनरत छात्राओं को पच्चीस हजार रुपये प्रतिवर्ष के हिसाब से चार वर्ष तक, पीजी में अध्ययनरत छात्राओं को पच्चीस हजार रुपये प्रतिवर्ष के हिसाब से दो वर्ष तक तथा पीएचडी में कृषि विषय के साथ अध्ययनरत छात्राओं को चालीस हजार रुपये प्रतिवर्ष के हिसाब से तीन वर्ष तक दिए जाने का प्रावधान है। राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने कहा है कि मुख्यमंत्री bhajanlal sharma के नेतृत्व में राजस्थान सरकार का बुधवार को प्रस्तुत होने वाला बजट न सिर्फ ऐतिहासिक होगा बल्कि राज्य के सर्वांगीण विकास में मील का पत्थर भी साबित होगा। जोशी ने मंगलवार को यहां पत्रकारों से कहा कि राजस्थान के गांव, गरीब, किसान, महिला, युवा, दलित, आदिवासी सहित समाज के हर वर्ग के कल्याण का बजट होगा।
जोधपुर शहर में संचालित हो रहे स्पा सेंटर को लेकर पुलिस सख्त हो चुकी है। बीते दिनों भगत की कोठी क्षेत्र में पुलिस की कार्रवाई के बाद मंगलवार को सरदारपुरा थाना क्षेत्र में संचालित हो रहे एक स्पा सेंटर पर पुलिस ने दबिश दी। यहां से पुलिस ने आठ युवतियों व तीन युवक को हिरासत में लिया है। पुलिस की इस कार्रवाई के बाद शहर में संचालित हो रहे अन्य स्पा सेंटर के संचालकों में भी खलबली मची हुई है। जानकारी के अनुसार एसीपी छवि शर्मा के नेतृत्व में सरदारपुरा क्षेत्र में पुलिस ने एक स्पा सेंटर पर कार्रवाई की। स्पा सेंटर के स्थानीय लोगों द्वारा लगातार शिकायत की जा रही थी। इस पर पुलिस ने दोपहर को सेंटर पर दबिश दी। स्पा सेंटर के दस्तावेज रिन्यू नहीं करवाए गए थे। राजस्थान में दौसा जिले के बैजूपाड़ा थाना क्षेत्र में एक बुजुर्ग को पुराने सिक्के करोड़ों में खरीदने का झांसा देकर तीन लाख अट्ठावन हजार रुपए की ठगी के मामले में पुलिस ने एक ठग को गिरफ्तार किया है। साइबर क्राइम थाना पुलिस ने आरोपी जाहिद मेव को गिरफ्तार किया है। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने मंगलवार को यहां पूर्व पुलिस महानिदेशक मोहनलाल लाठर को मुख्य सूचना आयुक्त तथा सुरेश चंद गुप्ता, महेश कुमार पारख और टीकाराम शर्मा को राज्य सूचना आयुक्त के पद की शपथ दिलाई। मिश्र ने राजभवन के दरबार हॉल में आयोजित समारोह में इन्हें शपथ दिलाई। इन सभी ने ईश्वर के नाम पर हिंदी में शपथ ली। डीग जिले के जुरहरा नगर और कामा थाना पुलिस ने साइबर ठगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। तीनों थानों ने 14 साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है। जुरहरा पुलिस ने आठ साइबर ठगों से 14 मोबाइल, 22 फर्जी सिम और साठ हजार रुपये जब्त किए हैं। नगर थाना पुलिस ने पाँच पाँच हजार के चार इनामी साइबर ठग गिरफ्तार किए हैं। वहीं कामा थाना पुलिस ने साइबर ठगी करते दो ठगों को गिरफ्तार किया है। जुरहरा थाना पुलिस ने आठ साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से चौदह मोबाइल, बाईस फर्जी सिम और फर्जी सिम कार्ड बेचकर इकट्ठे किए गए साठ हजार रुपये जब्त किए हैं। थाना अधिकारी योगेंद्र सिंह ने बताया कि मुखबिर की सूचना के आधार पर सतपुड़ा के जंगलों से मोबाइल लोकेशन के आधार पर आठ साइबर ठगों की घेराबंदी कर उन्हें पकड़ा गया। आरोपी साइबर ठगी के साथ फर्जी सिम बेचते हैं, जिनसे बाकी साइबर ठग ठगी करते हैं। तलाशी लेने पर आरोपियों के पास से चौदह मोबाइल और साठ हजार रुपये जब्त किए गए हैं। मेवाड़ के कृष्ण धाम श्री सांवलिया जी में मंगलवार को तीसरे राउंड की काउंटिंग हुई। मंगलवार को दो करोड़ अठहत्तर लाख साठ हजार रुपयों की गिनती की गई। अब तक कुल तीन चरणों में चौदह करोड़ चौरासी लाख इकतालीस हजार रुपयों की गिनती हो चुकी है। काउंटिंग अभी भी बाकी है। सांवरा सेठ की नगरी में हर महीने चतुर्दशी का मेला भरता है। इस दिन भंडार भी खोला जाता है। हर दिन यहाँ दूर दूर से भक्तजन अपने सांवरिया के दर्शन करने आते हैं।
अब पेंशनर्स को भी तीन माह की एडवांस पेंशन मिल सकेगी। राजस्थान सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की तरह पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को यह सुविधा प्रदान की है। यह सुविधा एक अगस्त से मिलनी शुरू हो जाएगी। भजनलाल सरकार ने गत दिनों यह फैसला लिया था। सरकार के इस फैसले के बाद वित्त विभाग ने 8 जुलाई को यह सर्कुलर जारी किया है। राजस्थान में मौजूदा वक्त में 8 लाख सरकारी कर्मचारी हैं, जिनमें कुल 4.75 लाख पेंशनर्स हैं। इनमें 3.22 लाख रिटायर्ड कर्मचारी खुद पेंशनर हैं, जबकि एक पॉइंट तिरपन लाख फैमिली पेंशनर्स हैं। तीन महीने की एडवांस सैलरी की सुविधा अभी तक सिर्फ सरकारी कर्मचारी को ही मिलती थी, पर एक अगस्त से ये सुविधा पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को भी मिलेगी। कोटा के सुकेत थाना इलाके में फायरिंग के मामले में पुलिस ने गिरफ्तार किए गए दो बदमाशों का इलाके में जुलूस निकाल दिया। बदमाशों को पुलिस घेरे में शहर की सड़क पर घुमाया ताकि लोगों में बदमाशों की दहशत खत्म हो सके। सुकेत इलाके में 4 जुलाई को यासिर खान पर फायरिंग की वारदात हुई थी। यासिर अपने मजदूर के साथ कोटा रोड फैक्ट्री से जुल्मी रोड की तरफ जा रहा था। इसी दौरान विनोद योगी और तोकिर ने उसे रोका और फायरिंग कर दी थी। गोली यासिर के पैर में लगी थी। वारदात के दोनों आरोपी फरार हो गए थे। मामले में पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की और आरोपियों की तलाश शुरू की। मुखबिरों की सूचना और तकनीकी अनुसंधान के बाद आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। टोंक जिले की बनास नदी में बहाव तेज है। वहीं पीपलू समेत सौ से ज्यादा गांवों का संपर्क जिला मुख्यालय से कट गया है। एकमात्र बनास नदी पर बना गहलोत घाट पर रपटा तेज बहाव में बह जाता है। ऐसे में लोग 70 किलोमीटर चक्कर करके आने के बजाय जान जोखिम में डालकर नदी पार करते हैं। जहां गहलोत रपटे पर बन रहा ब्रिज भी घटिया क्वालिटी निर्माण के चलते बीते दिनों अंधड़ के तेज झोंके में गिरकर जमींदोज हो गया था। उस पूरे मामले में निर्माण कंपनी पर ना तो अब तक कोई कार्रवाई हुई, ना ही कार्रवाई की जानकारी सार्वजनिक निर्माण विभाग की ओर से शेयर की गई। सीकर की पलसाना की उप तहसील से तहसील बनाने के की मांग को लेकर तहसील बनाओ संघर्ष समिति की ओर पैदल मार्च निकाला गया। पैदल मार्च गोवटी रोड बालाजी से शुरू होकर उप तहसील पलसाना पहुंचा, जहां सीएम के नाम नायब तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा गया। संघर्ष समिति के संयोजक सुभाष राव व ममता मेघवंशी ने बताया, पलसाना कस्बे में उन्नीस सौ चौरासी में उप तहसील बनाई गई थी और कामकाज शुरू हो गया था। पलसाना उप तहसील के अंडर में सत्रह पटवार हलके आते हैं। उप तहसील के अधीन आने वाले गांवों में हाईवे के आसपास काफी गांव हैं।
कोटा जिला कलेक्टर डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी ने शहर में सुचारू यातायात व्यवस्था में बाधक बन रहे अतिक्रमण एवं सड़क पर खड़े रहने वाले थड़ी ठेलों को सड़क सीमा से हटाकर आवाजाही में आ रही बाधाओं को दूर करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने नगर निगम, ट्रैफिक पुलिस एवं कोटा विकास प्राधिकरण के अतिक्रमण रोधी दस्ते को ट्रैफिक में बाधक बन रहे अतिक्रमण हटाने के निर्देश दिए। डॉक्टर गोस्वामी ने कहा कि अतिक्रमण हटाने का कार्य नियमित रूप से हो एवं नगर निगम पुलिस जाब्ते की मदद से यातायात में बाधक बन रहे थड़ी एवं ठेलों को हटाने की कार्रवाई करे। पश्चिम मध्य रेलवे के कोटा स्टेशन पर रेल यात्रियों को सस्ती उपयोगी दवाएं स्टेशन पर ही उपलब्ध कराने के लिए रेलवे की जल्द ही प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र कियोस्क प्रारंभ किए जाने की योजना है। कोटा मंडल के आधिकारिक सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि रेलवे बोर्ड की नई नीति के अनुसार अब रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों की सुविधा के लिए जेनरिक दवाओं की बिक्री प्रारंभ की जा रही है। इसके तहत मंडल के कोटा जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या एक से परिसंचरण क्षेत्र में प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र स्थापित किया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।